वल्कम टो हेल्थ केरेट होग फैट लॉस जी हां वेट लॉस की बात नहीं कर रहा हूं मैं फैट लॉस यानि इंचेस कैसे कब करना है देखिए जो हम इंडियन्स हैं सब कॉंटिनेंट के लोग हैं उनके जो मतलब जीन्स जो हैं वो इस तरह के हैं कि अगर आपने आपका जो वजन है वो सबसे ज्यादा सबसे पहले पेट पे आएगा आप देखेंगे अगर दुबले पतले लोग भी होंगे तो उनका थोड़ा सा पेट निकला रहता है यानि कि फैट डेपॉजिट जो होता है सबसे पहले पेट पे होता है उसके बाद यहां गरदन पर होता है फिर इस तरह से कुछ बने हुए है कि हमारा सबसे पहले फैट जो है वो पेट पर डिपोजट हो जाता है तो बैली फैट को कैसे कम किया जाए देखिए सिर्फ दो चीजें आपको बंद करनी है आज मैं एक प्रॉपर आपको डाइट बता दूँगा प्रॉपर वही डाइट फॉल रहेंगी आपका एनर्जी लेवल हाई रहेगा लेकिन जो एडिशनल शर्भी हमारे सभी में जमा है जो टॉक्सिंस जमा है वो सारे के सारे खतम होते जाएंगे और आप दिखने में दुबले पतले हैंसम जैसे होते हैं वैसे लगने लगेंगे यह प्रयोग मैंने अपने बहुत सारे पेशन्स पर किया है और स्वयम पर भी करकर देखा है बहुत अच्छा रिजल्ट है वो दो चीज़े कौन सी हैं जो आपको छोड़नी है सिर्फ गेहू और चावल ये दो चीज़े अवोईड करनी है इसके अलावा आप सब कुछ खा सकते हैं और आपका वजन क कम होता रहेगा अब आप कहेंगे कि गेहों और चावल अगर हम छोड़ देंगे तो हम खाएंगे क्या दिखिए मैं आपको प्रॉपर डाइट बताता हूं आप वो डाइट फॉलो करें सुबह उठते हैं सबसे पहले जैसे हम इंडियन टॉलेट में बैठते हैं वैसे पानी पीना है जितना आपको पानी पी सके उतना पानी पीना है उसके बाद अगर आपको प्रेशर बन जाता है तो आपको फ्रेश होने जाना है और बाद में एक पांच मिनिट के लिए आपको कपाल भाती प्राणायाम जरूर करना है कपाल बाती क्रिया जरूर करनी है पा तो तीन तरह के अगर आपने फ्रूट्स खा लिए पल्कुल पेट भर के खाली जाए यह फ्रूट्स का आपका नाश्ता हो जाएगा इसमें आपको कुछ खाने की जुरूरत नहीं है लेकिन हाँ अगर पेट भरने के बाद आपको ऐसा लगता है कि मुझे कुछ खाना है आद परना है सबसे पहले तीन-чार तरह का सैलेड ले लेना है क्यूकिंबर ले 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 आप अनियन ले ले आप टबाटर ले ले आप कैबेज ले या बीट रूट ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल है वो सैलेड का पोर्शन पहले आपको हाफ स्टमक आपका सैलेड से भर जाना चाहिए, पहले आधा आपको सैलेड खा लेना है उसके बद बचे हुए में आप डाल ले ले एक कटोरी डाल ले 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 और साथ में एक कटोरी सब्जी ले ले बस गेहू और चावद ये नहीं लेना है, एक महीने में ही आपको बहुत अच्छा रिजल्ट बिलेगा और 90 डेज में तो आपके चेहरे पे भी ग्लो आजाएगा और आपका जितना एडिशनल फैट है वो सारा खतम हो जाएगा तो आपने क्या करना है पहले सैलेड खा लेना है, सैलेड खाने के ऐसे ही डिनर टाइम पर भी आपको यही करना है कि पहले सैलेड का पोर्शन खा लेना है आपका कमसिकम आधा पेट सैलेड से बर जाए और उसका डाल ले लेनी है और सबजी ले लेनी अपनी पसंद की सबजी ले लीजे आप मिक्स वैज बना लीजे आप डाल में सबजी डाल दीजे लौकी वगेरा ये सब डाल के डाल को बॉइल कर लीजे वैसा ले लीजे जो भी है आप मूम की डाल ले सकते हैं आप डालें भी चेंज करकर के ले सकते हैं आप मिक्स डाल बना के ले सकते हैं आप छोले का इस्तिमाल कर सकते हैं, राजमा का इस्तिमाल कर सकते हैं, इस तरह से वराइटी क्रियेट कर लें अपने खाने में, लेकिन चावल और रोटी को अवाइट कर लें, यानि कि यह हूँ और चावल को अवाइट कर लें, बस यह प्रयोग आप करें, पहले महीने से ही आप देखेंगे कि आपका 3-4 kg वजन कम होना शुरू हो जाएगा और वजन उतना कम नहीं होता जितना आप दिखने में inches loss होते हैं कम स्क्राइब 2 इंच का आपको अंतर आ जाएगा और 90 दिन तक अगर आपने ये प्रयोग कर लिया तो आपका जो आइडियल वेट आपको चाहिए वो वेट आपको मिल जाएगा इसी तरह की रोचक जानकारी के लिए या इसके अलावा आपका कोई सवाल है तो आप मुझे वाटसब कर सकते हैं 908213-0828 ये मेरा वाटसब नंबर है और हमारी कामना तो यही है कि आप स्वास्त रहें वेया श्त रहें मस्त रहें हमसे मिलते रहें हमसे मिलने के लिए क्या है करना है Snare लगा ऐस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के रिए फॉलो दा नेचर और नेचर विल ही यूँ थैंक यू